जाएए अभी तो मैं वीडियो देखी रहा हूँ ना घरों में घुस घुस के नमाज पढ़ने से रोका जा रहा है घरों में घुस घुस के मारा जा रहा है जैसे शेडूल कास्ट कमुनिटी के लोगों को मारा जाता है बेंजामिन नितन्याओ की और इसराइली आर्मी की कोई हैसियत और अकात थोड़ी है इरान के सामने खड़े जाने की तो बेंजामिन नितन्याओ अपने करफशन के केस चुपाने के लिए अपने पूरे देश को कत्रे में डाल रहा है ये केरेक्टर है जिन लोगों का उनके खिलाफ प्रोटेस्ट करना मैं समझता हूँ प्रोटे इस तरह की जो बयान है वो आए दिन बढ़ रहे है किस तरह की कारवाई होनी चाहिए कैसे इनको देखें बयानों को एक आरेसेस द्वारा संचालित बीजेपी द्वारा संचालित एक टर्रिस्ट गैंग है आतंगवादियों का एक गैंग है जो और गैंग में क्यों कह रहा हूँ क्योंकि एक जैसी बाते अलग अलग टाइम पे अलग अलग जगाओं से पूरे देश से करते हैं बिलकुल एक जैसी बाते तो गैंग की जो अ इंटेलेक्चिल इंपुट जिसको इशारा और जिसकी हिफाज़त आरेसेस करती है बीजेपी करती है इसमें किसी को कोई शक और शुबे की गुंजाईश नहीं होनी चाहिए क्योंकि यतिन अर्सिंगानंग जी के एक बहुत अच्छे मित्र थे वो आजकल वो त्यागी बनने की चेश्टा कर रहे हैं मैं उनका नाम नहीं लेता हूं कभी भी क्योंकि वो अच्छी बात नहीं है उनका नाम ही मैं नहीं लेता हूं लेकिन एक कुछ क्लाइंट्स हमारे पास आये उत्तरा खंट से हमने कानूनी और समिदानी तोर से उनका ऐस अच्छा इलाज किया कि आज क्या उनके मुद से एक शब्स सुन पाते हो सिवाई रोने के अलावा तो भारत के समिदान और कानून में ताकत है लेकिन कमी क्या है लोगों में उनके खिलाव कानूनी एक्शन लेने की जो जो तरीके उनके वो ठीक नहीं है या बहुत सारे ल काम के लिए काम के लिए काम करते हैं तो काम के लिए काम करने वालों की जरूत है कोई यति नर्सिंगानंद भारत के समिदान के सामने कोई हैस्यत नहीं रखता भारत के कानून के सामने कोई हैस्यत नहीं रखता और यह डरपोक वेखती हैं सारे मैं आपको और एक बात बता सबीकते हैं मैं पकड़ कर सकता दो बड़ा गलत बात है तो इन्होंने होगा पहले मेरी बात करा weekend पुलिस से अडिकारें पर निकरेंगे तब मैं ऐसी कोई बेकार कि बात बोलूँंगा यह इसका बोट और इसके अलावा इनकी हिम्मत नहीं है मैं इनको जानता हुं के साथ इक लाए नहीं है इस प्रकार की भारत के समय और कानून लेवी लेवी कुछी हुई है और मुसलमानों के लिए खास तौर पे सिख्क्रिश्चन बहुत के अंदर भी गुशा रखी है यह मुखबिरों की टीम और उनके ओपर लीडरों की टीम है वो पूरी ताकत लगाए हुए मुसल्मानों को डर्पोग बनाने की शरूल कास्ट को डर्पोग बनाने की और सिख क्रिस्चन बौधों को भी डर्पोग बनाने की लेकिन अभी तक वो इसमें काम्याब नहीं हुए है किसानों का अंदोलन इस बात की गवाई है और सी एनर्सी का जो हमारी महिलाओं ने अंद पोक नहीं हुए सब्सक्राइब करते कभी आतंकवादी किसी को बोल देते हैं तो कभी इस तरीके के बयान दे देते क्या इनको संडक्शन पराते सुप्रीम कोट को देखे सुप्रीम कोट में कुछ जज्ज है उनके बारे में यह बिल्कुल कहा जा सकता है और मैं अपने और करनी से नजर आ जाता है कि वो डरे हुए हैं दबाव में हैं या किसी लालच में यह बात कहने में मुझे कोई हिचक नहीं है और अगर मैं नहीं कौनगा तो भारत के समिधान के साथ बहुत बड़ा अन्याय करूंगा क्योंकि बाते तो बड़ी-बड़ी करते हैं और प जो की बहुत ही खतरनात बात है यस्टिस लगना चाहिए होते हूए यानि के टिपणियां आनी चाहिए लगता तो है कि सुपरीम कोट क्या जबरदस्त अपने ही orders को एक तरीके से shredder में डालने वालों को मिट्टी में मिला देने वालों को orders को अपने कोई action नहीं लेती अभी बुल्डोजर का जो order था सुप्रीम कोट का उसकी जिस प्रकार से धजियां गुजरात और आसाम में उड़ाई गई हैं में उड़ाई गई है अब इनके खिलाफ कुछ नहीं होगा इससे साफ जाहिर होता है कुछ जजिस जो है सुप्रीम कोट के भी और दूसरे जजिस भी डड़े हुए हैं लालच में अगर सड़क पर उतरते हैं तो घर बुल्डोज हो जाता है तो ऐसे में उनके लिए क्या रास्ता है कि वो इस तरहां कि भड़काओ बयान देने वालों पर वो कारवाई करवा सके अगर सड़क पर नहीं उतरेंगे तो गरांटी है कोई बुल्डोज नहीं आएगा तो बिलकुल ना उतरें इस बात की गरांटी है कि वह अपने जो यह फ्रॉडुलेंट नेता हैं उनके बैकावे में आके जो सिर्फ बाते बाते करते हैं कई कई तो उनमें से ऐसे भी है ना जो वही जजिस की तरह बोलेंगे तो सही आवाज बहुत उठाएंगे लेकिन उस आवाज को अमल में लाने के लिए कुछ नहीं करेंगे वही सुप्रीम कोर्ट वाली बात हो गई कि टिपड़ियां तो बहुत अच्छी अच्छी है क्या बात कही है ताली लेकिन अमल जीरो तो अगर ऐसा लगता है आपको तो इन नेताओं की बातों में आके आप बुजदिल के लोगों को मारा जाता है अभी एक सेमिली को मार दिया क्योंकि एक महिला को छेडा गया एक व्यक्ति द्वारा उसने शिकायत की उससे बोला गए हम तुझे मार देंगे मार देंगे मुसलमानों के साथ यह नहीं हो रहाए मैं बार-बार इस बात को बोलता हूं शरूर कास सारे मजलूमों को एक साथ होके SCST और जो मुस्लिन से Christian Board और OBCs को साथ मिलके आना पड़ेगा यह है solution सर आपने लेख सर लिबनान में नसुला मारे जाते हैं सर आप के रहें कि इन लोगों को जो है ट्रेंड करके बेज़ा जाता है किसी प्रकार के थे किसी ना किसी फॉर्म में अब एक और तरीका होता है यह हम जैसे लोग जो है जो असली action करेंगे जैसे त्यागी का इलाज किया हमने कानूनी इलाज उस इलाज को कमजोर करने के लिए हल्की धाराओं में एफायर कराएगी मुश्लिम राष्ट्रे मांच ताकि यतिन अर्सिंगा नंद से जो वादे हुए हुए है यह पूरी तरीके से बचाने की कोशिश है बिल्कुल 100% बचाने की कोशिश है और जो हम लोग काम करेंगे हम धारा 120 जो थी पहले जो conspiracy की धारा थी साजिश की धारा थी उसमें तो यह सब बड़े-बड़े नेता नपेंगे ना इसमें क्योंकि फोन कॉल डिटेल्स जब निकाली जाएंगी किस किस से यती नरसिंगा जिन नंद ने बात की उससे तो सब पता लग जाएगा ना कौन-कौन कहां-कहां बेटा है तो इसी लिए यह सब लोग इसको बचाने की काम करेंगे मैं तो उनके फॉलो मैंने किया चार साल तक फॉलो किया उन्हें हर बार मुझे धोका दिया बात कर रहे हैं आप तन्सीमों के लीडर ने तन्सीमोंने नहीं जिनकों में चोर गहता हूं तो मैंने उनको बहुत दिन तक बरदाश्ट किया, मैंने उनकी बहुत दिन तक बात मानी, जब मुझे 100 नहीं, 100 फीसत से भी ज़्यादा यकीन हो गया, अगर इन लीडरों की बात मानोगे, आप धोका काओगे, अगर कोई केस कर रहा है, तो वो अच्छी कानूनी सला लेके, मैं सेक्शन भी बता रहा हूँ, सेक्शन 111 BNS और सेक्शन 15, 16, 18, 20 Unlawful Activities Prevention Act के तहती होना चाहिए, उससे कम धाराओं में आप कराओगे, तो इन जैसे लोगों की मददी करोगे, और अगर मेरे पास जो आपने मुझे से पूछा ना, आप विजवाओगे जेल, मेरे पास कोई क्लाइंट आ गया, तो ये बो जागी जी बोलना पा रहे हैं, अचकर आज सकेगी, सर मुसल्मानों में बहुत है, इससे पहले नुपूर शर्मा ने भी जो काम किया था, उसके बाद रामजीरी जो महराश्ण में है, और अभियती नर्सिंगानन, लेकिन हमरा में होता है, गिरपतार ही किसी की नहीं होती, मैं वही तो कह रहा हूँ, ये कड़ी में उबाल की तरह, ये ही तो हमारे नेताओं की खराबी है, एक इशू है, उसको अंजाम तक नहीं पहुचाएंगे, बलकि उससे अपनी टियारपी गेधर करेंगे, पबलिसिटी आसिल करेंगे, नेता बनेंगे, ये दिखाएंगे, मैं कह रहा हूं कि, एक्जामपल से ही, हर एक वेक्ति से सवाल करने चाहिए, अगर कोई वेक्ति आपके सवालों के जवाब नहीं दे पारा, पूछें, मुझसे पूछें, जैसे आपने पूछा, आपने क्या किया, मैंने बताया ना, मैंने त्यागी की सबान बंद कराई, एक ही केस मेरे पास आया था, उसी में मैंने इलाज कर दिया, अगर कोई आ गया मेरे पास यह यतिननद जी का केस, तो यह उमर कहत के लिए जाएंगे, यह मैं गारेंटी कर रहा हूं, यह इनको ना यह बचा ना पाईगी, यह इंको, जी जी लगा रहे हैं आप बार बार, तो उसमें क्या बुराई है, यह हमारे समिदान की वो है, एक्यूस्ट भी है ना भी वो, अभी कोई वो मुझरिम नहीं मन गए, तो इसलिए यतिनसिंगा जिननन्द जी ही कह रहा हूं, मैं त्यागी जी भी कह रहा हूं, जिस व्यक्ति का मैं नाम भी नहीं लेना चाहता, म मैं उसे इतना गन्दा मानता हूं फिर भी यह हमारी एक तैजीद है, जो प्रोफेट के बारे में ऐसा कह रहें है तो यही तो हमारे रसुल आल्ला ने हम सिखाया है, यही तो फायदा है, वो जो काम करेंगे जिसकी हम क्रिटिसाइज कर रहे हैं, जिसको वही काम हम करें, हम दिए गया को हैं यह आप भारत में और फिलिस्तीन में एक हमाना बहुत लंबा इरान में और भारत में एराक में और भारत में हमारा एक बहुत लंबा थिए तो अगर वहां के लोगों को कोई तकलीफ है, वहां पे एक गुंडा एलिमेंट इसराइल जायनिस ताकत की तरीके से बैट गया है, एक गुंडा, बेइमान आदमी बेंजामिन नेतनियाओ साहब, बैट गये हैं, बेंजामिन नेतनियाओ जी, बैट गये हैं, जो की अपनी कर वो सब के सब खत्रे में आ जाएंगे क्योंकि बिंजामिन नितन्याओ की और इसराइली आर्मी की कोई हैसियत और उकात थोड़ी है इरान के सामें खड़े जाने की तो बिंजामिन नितन्याओ अपने करफशन के केस चुपाने के लिए अपने पूरे देश को खत्रे में डाल और घर घर से इंसाफ की ही जो है इंसाफ के लड़ाई लड़ा है आपको य Cornा चाहिए अब जो मिंबर ऑफ यूं लेबनान की रूलिंड कोलिशन का एक हिस्सार है बूर्स उनके मिंबर हैं लेख रिस्प्रेट्ट लेख सबसे अच्छा काम कर रहा है इस वकत पूरी दुनिया में उनके लिए सरकार सरकार ने देखिए हाला की अडानी की वजह से मिस्टर अडानी जी की वजह से जो बेंजमीन नेतन्याव से उनके तालुकात हैं बेंजमीन नेतन्याव जी से उसकी वजह से मोदी जी ने भी अपनी भारत की पॉलिसी कुछ खराब की है लेगिन फिर भी अभी इरान के साथ नेवल जॉइंट नेवल एक्सराइज होने जा रही है यह आपको इशारे समझ में नहीं आ रहे हैं जो लोग वहां के लिए पैसे नहीं वो बिदेज जा रहें नहीं दिलाने साथ कैसे होगा आप से अपनो के लिए अपनों के लिए वाल का लॉट के लिए नहीं चूरू हो जाएगी तो अपनों के लिए परिवार के रहें जो मौनगे देनी कि मुसल्मान के साथ कम हो रहा है और दलिग के साथ ज्यादा वाली बात नहीं समझना चाहिए लेकिन दोनों के साथ ही दोनों ही परेशान है यह आपका मानना है मेरा ऐसा मानना है कि मैं वो शब्द का प्रयोग नहीं करना चाहता करता भी नहीं शडूल कास्ट जो प्रवानों के साथ तो अभी कुछ सालों से शुरू हुआ है ना उनके साथ तो 5000 साल से हो रहा है तो इसका यह मतलब नहीं है कि वह सही हो गया क्योंकि उनके साथ हो यह उसे नजर अंदास कर दिया जैसा गलत है